अगर आप अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मार्केट आवर्स के दौरान जो कुछ भी बनता है वो सब कुछ हम आपको यहाँ पर अपडेट कर देते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि मॉर्निंग में हमने आपको fin nifty के, banknifty के, मिड कैप के और nifty के इंपॉर्टेंट लेवल्स हमने आपको यहाँ पर सेंड कर दिए थे। Then fin nifty में हमने आपको जो लेवल्स बताए थे उसके रिटेस्ट होने पर यहाँ पर थर्टी पॉइंट अप थी और हमने इसी के बेसिस पर ही अपनी यहाँ पर ट्रेड ली थी। और फिर nifty में हमने आपको जो वीडियो में बताया था थर्सडे की अपनी वीडियो में कि हमारा फोर हार में एक candlestick pattern बना हुआ है जिसका टारगेट हमने आपको दिया था और वो हमारा यहाँ पर फ्राइडे को टारगेट अचीव भी हुआ था। तो fin nifty में भी आप देख सकते हैं कि लेवल रिटेस्ट करने के बाद वो अगेन हंड्रेड पॉइंट अप थी, उसी के बेसिस पर हमने कॉल पोजीशन यहाँ पर ली थी। Then bank nifty में इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस हमने आपको बता दिया था। nifty में इंपॉर्टेंट हमने सपोर्ट ट्रेंड लाइन आपको बताई थी। आपको पता है कि मार्केट सारा दिन ओवरऑल यहाँ पर कंसोलिडेट थी। तो then banknifty में अगेन हमने आपको डबल टॉप पैटर्न यहाँ पर बताया था, बट कहा था कि लो ब्रेक यहाँ पर होना चाहिए। तो मार्केट आवर्स के दौरान जो कुछ भी बनता है वो सब कुछ हम आपको यहाँ पर अपडेट कर देते हैं। तो चलिए
तो अब बात करते हैं nifty बैंक की कि आप nifty बैंक को कल को यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड करके चलेंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस और सपोर्ट हमारे लिए क्या निकल कर आएंगे। तो हमारे लिए जो सबसे पहले इंपॉर्टेंट यहाँ पर रजिस्टेंस रहेगा वो 42,818 का रहेगा, देन 43,000 का रहेगा और उसके बाद 43,230 का रहेगा। ये हमारे लिए यहाँ पर स्ट्रॉन्ग हमारे लिए रजिस्टेंस निकल कर आएंगे। अगर यहाँ पर सपोर्ट की बात करें तो आपके लिए सपोर्ट रहेगा 42,696 का, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये हमारा यहाँ पर फ्राइडे का हमारा स्विंग है। तो आपके लिए ये यहाँ पर हमारा इम्पोर्टेंट यहाँ पर सपोर्ट हमारा रहेगा। और उसके बाद अगर नेक्स्ट सपोर्ट की बात करें तो वो 42,479 का रहेगा, क्योंकि फ्राइडे का ये लो है। क्योंकि हमने आपको बताया था कि मार्केट में प्रीवियस डे का हाई, प्रीवियस डे का लो और क्लोजिंग हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस मार्केट में ट्रेड लेने के लिए वो रहती है नेक्स्ट डे। जब तक मार्केट इसके हाई को या लो को ब्रेक करती है तभी हमें मार्केट में एक अच्छा मूव मिलता है। लेकिन अगर वो इसी रेंज के बीच में यानी प्रीवियस मार्केट की ट्रेडिंग जोन के बीच में ही अगर मार्केट नेक्स्ट डे ओपन हो जाती है और सारा दिन उसी में ही निकाल देती है तो मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट रहती है और ऐसे यहाँ पर हिट कराती है। तो प्रीवियस डे का हाई या लो ब्रेक होने पर ही हमें मार्केट में एक अच्छी यहाँ पर ट्रेड मिलती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट सपोर्ट की, तो आपके लिए जो नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा हमारा वो 42,369 का रहेगा, देन 42,115 का रहेगा, जो कि हमारा यहाँ पर थर्सडे का लो है banknifty का। तो यानी 42,000 आपके लिए एक यहाँ पर हमारा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अभी तक निकल कर आएगा banknifty में। जिस दिन banknifty में हमारा ये सपोर्ट हमारा ब्रेक हुआ देन यहाँ से काफ़ी ज़्यादा banknifty में सेलिंग हमारी आने वाली है।
क्योंकि हमने ये चीज़ आपको fin nifty में भी बताई थी कि हमारा यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम पर एक पैटर्न बना हुआ है जिसको हम यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बोलते हैं। और हमने आपको ये क्लियर कट बताया था कि जिस दिन इसके नेकलाइन ब्रेक हुई तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सेलिंग हमें नज़र आएगी। तो आप देख सकते हैं कि जब इसकी नेकलाइन ब्रेक हुई है तो कितनी ज़्यादा यहाँ पे हमें सेलिंग हमें देखने को मिली है। तो आपके लिए ये अब ये जो स्ट्रॉन्ग हमारा सपोर्ट है वो 42,000 हमारे लिए banknifty का रहेगा। जिस दिन अगर ये ब्रेक हुआ हमें अगेन फिर से यहाँ पर सेलिंग देखने को मिलेगी banknifty में। तो अगर नेक्स्ट सपोर्ट की बात करें तो वो आपके लिए रहेगा यहाँ पर 41,087 का और देन यहाँ पर रहेगा 41,797 का। ये हमारे लिए नेक्स्ट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेंगे जिस दिन 42,000 का लेवल हमारा यहाँ से ब्रेक हुआ। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो please subscribe my YouTube channel और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.